हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Sleepy Classes में। दोस्तों, पार्किंसंस लॉ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की एक किताब 1942 के अंदर पार्किंसन साहब द्वारा लिखी गई थी, उसमें दिया गया एक आइडिया है। पार्किंसंस लॉ कहता है कि जो काम आपके पास है वो एक्सपैंड करता है डेडलाइन कंप्लीट होने तक। कहने का मतलब चाहे आपको एक साल मिले एक काम के लिए, या छः महीने मिले, या दो साल मिले, आप वो जो काम है उस काम को एक्सपैंड कर दोगे। सेम काम अगर छः महीने में हो सकता था, आपको अगर उसको करने के लिए दो साल मिलेंगे ना, तो आप उसे दो साल में करोगे, उसे स्ट्रेच कर दोगे। कहने का मतलब डेडलाइंस जो है वो घातक हो सकती हैं, क्योंकि डेडलाइन जब आपके सामने होती है और वो बहुत दूर होती है तो आप अपना काम बहुत ज़्यादा आराम से करते हो, और अगर वो डेडलाइन बहुत पास आती रहती है तो आपका स्ट्रेस लेवल बढ़ता जाएगा, क्योंकि आप उतना ही काम अब कम समय में करोगे। So what you are going to do is you are going to see कि एक सौ छियासी दिन बच गए हैं Prelims 2024 के लिए, लगभग छः महीने, और 300 के आसपास दिन बच गए हैं Mains 2024 में। अब इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है, that difference is approximately four months, चार महीने का डिफरेंस आपको यहाँ पे नजर आ जाएगा अप्रॉक्सीमेटली। ये चीज याद रखना, क्योंकि आगे जो मैं आपको बातें बताने वाला हूं उसमें ये चीज याद करके ही आप आगे का फैसला लेंगे। छह चीजें मैं आपको बताऊंगा कि इस स्टेज पे आके जो लोग 2024 के Prelims में या अटेम्प्ट करना चाहते हैं, और Prelims का मतलब ये नहीं कि सिर्फ Prelims क्लियर करना चाहते हैं, रैंक लाना चाहते हैं, उनको ये छह चीज याद रखनी पड़ेगी। दोस्तों, मैं खुद पांच बार जो है इस examination में अपीयर हो चुका हूं, तीन बार मैं Prelims क्लियर कर चुका हूं और इंटरव्यू भी दे चुका हूं, तो मुझे फेयरली आइडिया है कि क्या चीजें वर्क नहीं करती हैं, है ना, और क्या चीजें वर्क करती हैं। Both sides I have seen. तो आपने ये देखना है कि सबसे पहली बात, ये वो समय है जब आपने अपनी Preparation का स्टॉक लेना है। स्टॉक इन द सेंस कि कौन से ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो आपके लिए कमजोरी का कारण बन रहे हैं, कौन से ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जिनको पढ़ने में अभी भी आपका कंप्लीशन जो है पूरी तरह नहीं हो पाया है। द अमाउंट ऑफ Preparation और content that you have read, कितना उसमें से आपको रिकॉल हो रहा है, कितना नहीं हो रहा है, आपका ऑप्शनल अभी किस स्टेज पे है। ये वो टाइम है, छः महीने का टाइम, जिसमें आपको स्टॉक लेना है और उसके हिसाब से आगे की स्ट्रेटजी बनानी है। दूसरी चीज, आपको बहुत ज़्यादा जल्दी या बहुत ज़्यादा लेट दोनों ही केस में पार्किंसंस लॉ अप्लाई होगा, जहां पे आपको स्ट्रेस होगा अगर आपके पास बहुत कम टाइम है, और अगर बहुत ज़्यादा टाइम हो बहुत ज़्यादा रिलैक्स हो जाएंगे। तो ये ग्राफ ऐसा है कि अगर आपके ऊपर कम से कम स्ट्रेस होगा, बहुत कम स्ट्रेस होगा, आप अंडरलोड होंगे, तो आप स्टार्टिंग मतलब बिल्कुल कम स्ट्रेस मतलब इनएक्टिव रहेंगे, फिर थोड़ा सा स्ट्रेस बढ़ेगा तो लेड बैक रहेंगे, और अगर बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम स्ट्रेस होगा तो एंजाइटी, पैनिक एंड एंगर और ब्रेकडाउन, ये सब चीज़ों के शिकार हो सकते हैं। देखिए, आपको अपने स्ट्रेस को ऑप्टिमाइज करना है और ये आपके हाथों में है। अगर आप सही समय पे तैयारी को ऑप्टिमाइज करते हो, सही समय पे स्टॉक लेके अपनी तैयारी को एक बारी रीऑर्गेनाइज करते हो, तो आप ऑप्टिमम स्ट्रेस लोगे। ऑप्टिमम स्ट्रेस में व्यक्ति काम भी करता है और ज़रूरी भी होता है उसके लिए, और वो जब थकता है तो that is also a sign कि हाँ, you have been stretch to your optimum limit. तो ओवर और अंडर दोनों चीज़ों में आपने नहीं जाना है। Coming back to the second point that prelims only वाली जो Preparation होती है, जिसमें हम सिर्फ मॉक टेस्ट लिखते हैं और Prelims के हिसाब से अपनी पढ़ाई करते हैं, वो ना तो ज़्यादा जल्दी शुरू करनी चाहिए और ना ही ज़्यादा लेट के लिए उसे छोड़ देना चाहिए। तो कब करना चाहिए? मेरे हिसाब से आप Mains की जो आंसर राइटिंग है उसे कम से कम थर्टी फर्स्ट जनवरी तक, एटलीस्ट थर्टी फर्स्ट जनवरी तक कोई भी सेंसिबल कैंडिडेट Mains का हाथ कंप्लीटली नहीं छोड़ने वाला है। अगर कोई बहुत ही कॉन्फिडेंट कैंडिडेट हैं जिन्होंने एक दो अटेम्प्ट दिए हुए हैं और उनको इस बार पक्का ही है कि हमने Mains निकालना ही निकालना है, रैंक लेके आना है, उस मोल्ड में आप ढले हुए हैं जो कि सबको होना चाहिए, तो आप इवन फरवरी तक आंसर राइटिंग कंप्लीट कर सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं। तो Mains के ऊपर फोकस जो है वो आपका फरवरी तक जाना नहीं चाहिए। This is the first learning that I have had from my experiences and from the experiences of people I know जो लोग सर्विसेज में भी है इस टाइम पे। चौथी चीज आपने याद रखनी है कि Mains ओनली सब्जेक्ट्स जो होते हैं, for example world history, for example ethics, कोशिश करें कि दिसंबर तक जितना पढ़ लिया पढ़ लिया, दिसंबर एंड तक जितना पढ़ लिया उसे पढ़ लिया, जनवरी मिड वर्स्ट के सिनेरियो में 15 जनवरी तक उसे लेके जाए, उसके आगे उस सब्जेक्ट्स को एक्सटेंड ना करें, उसके बाद उसे सीधा वो वन वन ट्वेंटी डेज का जो टाइम है बीच में, 4 मंथ्स का टाइम है, उसमें उसे टेकअप करें, कंटिन्यू करें। पांचवी चीज और बहुत इंपॉर्टेंट चीज याद रखने वाली ये कि न्यूज़पेपर रीडिंग का टाइम अगर आपका अभी तक 70 मिनट से ऊपर है, 70 minute is the ideal time, 1 hour 10 minutes hockey का मैच है ना, चक दे इंडिया, 70 मिनट का जो टाइम पीरियड है ना, उससे ऊपर अगर आप न्यूज़पेपर रीडिंग को दे रहे हो, इसका मतलब आप अभी तक अपनी स्पीड को ऑप्टिमाइज नहीं कर पाए हो। मैं ये नहीं कहूंगा कि न्यूज़पेपर पढ़ना छोड़ देना है, नहीं, ये कभी भी नहीं कहा जाता है मेरे द्वारा, और मैं अटेस्ट कर सकता हूं इस फैक्ट को कि न्यूज़पेपर पढ़ के आपकी जो वोकैबुलरी है, आपकी जो आंसर राइटिंग है वो बेहतर होती है। इसीलिए please optimize your newspaper reading time up to 70 minutes. If it is going beyond 1 hour 20 minutes, डेढ़ घंटे तक आप न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो दिन में, तो I think you are wasting your time. And last thing that you need to understand is कि अब वो समय आ गया है जब आप बिल्कुल फाइनलाइज कर लीजिए सोर्सेज को। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने योजना मैगजीन्स या कुरुक्षेत्र मैगजीन पढ़ते हो तो लॉक इन कर लो कि भाई ये, ये पिछले 2 साल की ये वाली जो कुरुक्षेत्र मैगजीन है और ये वाली योजना मैगजीन है, इनकी मैं समरी जो है वो अपने नोट्स में ऐड कर लूंगा।
और बस फिर उसके बाद इधर इधर उधर सोर्सेज की एडिशन में जाना, ये मार्केट में ये नया सोर्स आ गया है, ये नई किताब बोल रहे हैं पढ़ने के लिए, इसके नोट्स बोल रहे हैं पढ़ने के लिए, वो टाइम चला जाएगा और आप उस साइकिल के अंदर फंस जाएंगे। तो अभी वो टाइम है जब आप सोर्सेज भी फाइनलाइज कर लो, कोचिंग कोई ले रहे हो उसको फाइनलाइज कर लो। लास्ट में जाके टेंशन हो जाएगी कि भाई लास्ट में एक, अ, दो दिन का या तीन दिन का या हफ्ते भर का हम कुछ कंपाइलेशन ले लेते हैं। वो लास्ट में सिर्फ आपका वैल्यू एडिशन होना चाहिए, वो आपकी तैयारी का बेसिस नहीं होना चाहिए। दोस्तों, आपकी थर्टी फर्स्ट जनवरी तक या मिड फरवरी तक जो मेंस की तैयारी है, प्लस उसको Prelims के साथ चलाने के लिए हमारे मेंस से रिलेटेड चार इनिशिएटिव है जिनके बारे में मैं आपको जानकारी देना चाहूंगा। First initiative is for the beginners, जो जो अभी आंसर राइटिंग के बेसिक्स सीखना चाहते हैं उनके लिए 48 days art of answer writing program है और इसका सेकेंड बैच जल्द ही शुरू होने वाला है। I will announce it soon, 10 दिसंबर को शुरू होने वाला है, तो इसकी एनरोलमेंट्स के लिए भी आप हमें कॉल कर सकते हैं। यहां पे आपको आठ हफ्तों के अंदर डेली एक क्वेश्चन लिखना है और एक क्वेश्चन का जो सोल्यूशन है आपको मिल जाएगा। सोल्यूशन के साथ साथ मैं हर हफ्ते आपसे डिस्कस करूंगा कि इस क्वेश्चंस के क्या सोर्सेज होने चाहिए, क्या अप्रोचेज होनी चाहिए। Then is your daily answer writing for a more sustained longer duration of time. जब आप, आप अपना सिलेबस पूरा कंप्लीट कर चुके हैं, सिर्फ मेंस के क्वेश्चंस के सोर्सेज ढूंढ रहे हैं कि कहां से क्वेश्चन करें और हमारे क्वेश्चन जो है वो इवैल्यूएट हो जाएं, तो उसके लिए D A W daily answer writing program है, ठीक है। और उसमें आप एंड में एफ एल टी यानी फुल लेंथ टेस्ट भी सॉल्व कर सकते हैं। इसके अलावा Prelims और मेंस के Preparation को इकट्ठे चलाना चाहते हो तो हमारा क्वालिटी इंप्रूवमेंट प्रोग्राम है, जहां पे मेंस के वीडियोस के थ्रू, मतलब क्वेश्चंस के थ्रू आपको वीडियो सोल्यूशन मिलेंगे, आप क्वेश्चंस भी उसमें सॉल्व करेंगे एंड साथ ही साथ Prelims का पूरा कंटेंट मिलेगा, पूरा कंटेंट मिलेगा along with your test series. तो ये आपका क्यूआईपी, ये कोर्स भी आप अवेल कर सकते हैं। और अगर आप सिर्फ मेंस के टेस्ट देना चाहते हैं, which is also very good, perfectly fine, mains के टेस्ट देना चाहेंगे तो उसमें भी आपको मेंस टेस्ट सीरीज 2024 मिलेगी, जिसमें आपके 12 टेस्ट जीएस के होंगे और 5 एसए के टेस्ट भी होंगे। तो मैं हमेशा से कहता हूं आइडियली 7 टू 8 3 आवर टेस्ट आपको दे देने चाहिए Prelims लिखने से पहले, क्योंकि जब मेंस लिखोगे तो उस वक्त यही प्रैक्टिस करते रहोगे कि 3 घंटे में 20 क्वेश्चन कंप्लीट हो जाए। इन सभी कोर्सेज पे अगर आप दस प्रतिशत, टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहते हैं तो R A I N A code Raina को यूज कर सकते हैं और हमारे नंबर और ईमेल आईडी पे कांटेक्ट करके इनमें से कोई भी अगर आप अवेल करना चाहते हैं कर सकते हैं। अदरवाइज यूट्यूब पे जो हमारी इनिशिएटिव है उसके फॉलो करते रहिए, जो हमारा पार्ट टू Prelims चल रहा है जिसमें हम फ्यू मिनट सीरीज और प्रीमिक्स सीरीज के अंदर आपके साथ Prelims के मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स डिस्कस करते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ आपकी विदा लेना चाहूंगा और अपनी तैयारी को एक बार रीअसेस कीजिए और इन छह पॉइंट्स को जरूर याद रखिए। क्या छह पॉइंट्स है?
रीऑर्गेनाइज करने का वक्त आ गया है। ज़्यादा लेट तक या ज़्यादा जल्दी ऑप्टिमम टाइम ढूंढना है Prelims ओनली Preparation का, जो मैंने आपको बताया कि मिड फरवरी से होना चाहिए या फरवरी स्टार्टिंग से होना चाहिए, नॉट बिफोर दैट। फिर आपको दिसंबर एंड तक आपके मेंस ओनली सब्जेक्ट कंप्लीट कर लेने चाहिए, न्यूज़पेपर टाइम को ऑप्टिमाइज करना चाहिए और आखिर में सारे सोर्सेज को लॉक कर दो कि इसके बियॉन्ड अब हम नहीं जाने वाले हैं। तो चलिए मिलते हैं आपसे किसी और सेशन के अंदर।